नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit, स्वागत है आप सबका Defence Decode पे। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं D R D O द्वारा बनाए गए AeroEngine कंपोनेंट को लेके, जो कि titanium alloy के हैं। प्राइमरली ये जो कंपोनेंट है वो AeroEngine के डिस्क हैं। स्पेशलिटी यहाँ पे ये है कि ये जो डिस्क है वो isothermal forging से बनाए गए हैं और ये जो तकनीक है काफ़ी एक्सपेंसिव है और इस दुनिया में कुछ गिने चुने ही देश हैं जिन्होंने ये जो तकनीक है वो अचीव की है। तो इसको लेके हम बात करेंगे। जहाँ तक बात है इस technology को लेके, तो ये चीज़ दो साल पहले ही डेवलप कर ली गई थी, क्योंकि इससे बने हुए तकरीबन दो सौ जो डिस्क हैं HPC के डिस्क यानी कि आपके compressor के डिस्क, वो एच एल को डिलीवर कर दिए गए हैं MIDHANI के द्वारा। technology यहाँ पे डेवलप की गई है D R D O की लैब D M R L के द्वारा, ट्रांसफर की गई MIDHANI को और वहाँ से तकरीबन दो सौ के नंबर मैन्युफैक्चर करके डिलीवर किया गया है एच एल को। तो यहाँ पे जो डिलीवरी एच एल को की गई है ये उनके आर्डर इंजन के लिए की गई है, जो कि जैगुआर्स के इंजन है, जहाँ पे एक इंजन में पांच स्टेज, तो उनके लिए जो ब्लेड है वो डिलीवर किया गया है। तो बेसिकली ये जो आपकी तकनीक है वो आपको हेल्प करेगी अगर आप प्लान कर रहे हो हाई थ्रस्ट का इंजन डेवलप करने में, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं जो तकनीक है वो आपके डिस्क के लिए हेल्प करेगी। इसको लेकर एडवांटेज क्या है और किस तरह से अचीव किया गया है उसके बारे में हम बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं चैलेंज की, कि आपको किस तरह के जो चैलेंज है वो फेस करने पड़ते हैं। यहाँ पे आप compressor डिस्क को बना रहे हो titanium alloy से, और ये वैसा अलॉय है जिसका जो मेल्टिंग टेम्परेचर है वो ऑलमोस्ट सोलह सौ डिग्री सेंटीग्रेड के अराउंड है, और वहाँ पे आपको इस तरह के टफ मटेरियल को शेप देना है एक डिस्क के फॉर्म में, तो काफ़ी डिफिकल्ट टास्क है। और जब भी आप ऐसे मटेरियल को शेप देने की कोशिश करते हो जिसकी जो स्ट्रेंथ है वो हायर है, तो उसको शेप देने के लिए आप क्या करोगे, एक डाई लोगे, डाई के बीच में जो एक बिलेट है यानी कि रॉ titanium alloy का मटेरियल वो डाल दोगे और डाई की हेल्प से दोनों तरफ से कंप्रेस कर दोगे। यहाँ पे जो फोर्ज प्रेस है वो टू थाउजेंड मेगाटन का जो प्रेशर है वो जनरेट करने में सक्षम है। तो इस तरह के प्रेस की हेल्प से टाइटेनियम के अलॉय को गर्म करके बीच में रख के प्रेस कर दोगे, जहाँ पे जो आपकी डाई होगी उसमें फिट हो जाएगा जो भी आपका titanium alloy है। तो इस तरह से जो आपका डिस्क है वो मिल जाएगा। तो ये नॉर्मल फोर्जिंग डिस्क हो गई, जहाँ पे आपने रॉ मटेरियल को गर्म करके डाई के बीच में डाल के पिचका दिया और जो एक शेप है वो निकाल लिया। लेकिन जब आप ऐसा कर रहे होते हो तो कई सारे डिसएडवांटेज है वो आपको मिल रहे होते हैं, जैसे कि इस मेथड से बनाया गया जो डिस्क है उसके स्ट्रेंथ कम होगी, क्योंकि वो जब भी पिचक रहा होगा और डाई के बीच में जो मेल्टिंग मेटल का फ्लो होगा वो शेप ले रहा होगा डाई का, तो कहीं ना कहीं जो उसकी स्ट्रेंथ है वो गिरती है और कोरोजन से लड़ने की जो क्षमता है वो गिरती है, और चांसेस होते हैं कि जो ग्रेन बाउंड्री है वो आपको प्रॉपर अचीव ना हो। जब इतना कुछ हो रहा होता है तो एक रिजल्टेंट के रूप में जो भी आपको प्लेट मिल रहा होता है यानी कि जो भी आपको डिस्क मिलता है उसकी लाइफ कम होगी, रिलायबिलिटी का जो फैक्टर होगा वो कम होगा, जो कि ओवरऑल आपके इंजन की परफॉर्मेंस को नीचे लेके आएगा। यहाँ पे हम सभी अवेयर हैं कि ये जो कंप्रेशन डिस्क होते हैं ये मुख्यतः प्रेशर द्वारा जनरेट किए गए लोड से सब्जेक्टेड होते हैं। मतलब यहाँ पे इन डिस्क पे ये रिक्वायर्ड है कि इन डिस्क में क्षमता होनी चाहिए एक हायर स्ट्रेस को झेलने के लिए, हायर लोड को लेने के लिए। अगर आपने यहाँ पे डिस्क को नॉर्मल फोर्जिंग से बनाया है तो कहीं ना कहीं जो रिस्क है डिटोरिएशन का और एक प्रोलॉन्ग टाइम में डिस्क के लाइफ का वो अच्छा आपको नहीं मिलेगा, क्योंकि जब भी आप इंजन को ऑपरेट कर रहे होते हो तो जो आपका इंजन होता है वो बहुत वेरिएबल टेम्परेचर में ऑपरेट करना होता है उसको, और उन सब चीज़ों को देखते हुए जो भी डिस्क बेसिक फोर्जिंग से बनाए गए हैं उनके इंजन की जो परफॉर्मेंस होगी वो आपको डिस्टिंक्टिव नहीं मिलेगी। फिर वहाँ पे उस केस में ये जो आपके isothermal forging method है वो सामने आए हैं।
जिनकी हेल्प से जो भी आपको डिसएडवांटेज मिल रहे थे वो आपने एलिमिनेट किया है। तो इस मेथड में आप क्या कर रहे हो, जो आपका पहले वाला मेथड था, जैसे आपने एक रॉ मटेरियल लिया टी I alloy का, उसको गर्म किया। आमतौर पर जो हीटिंग प्रोसेस होता है वो किया जाता है नौ सौ अस्सी डिग्री टेम्परेचर पे। जब आप उसको गर्म करके ला रहे होते हो तो जो टेम्परेचर है वो गिर जाता है, नौ सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड पे आ जाता है। और उस नौ सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड को जैसे ही आप डाई में डालते हो, यानी कि फोर्जिंग प्रेस में डालते हो प्रेस करने के लिए, और जब वो आपके डाई की शेप ले रहा होता है तो कहीं ना कहीं जो टेम्परेचर है वो लूज करता है डाई को जो उसको प्रेस कर रहे होते हैं, और वहाँ पर जो डाई का टेम्परेचर है वो बढ़ जाता है। तो इस तरह से इस टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन को रोकने के लिए आपने क्या किया है, जो भी आपका डाई है उसके चारों तरफ जो कि इंडक्शन कॉइल है वो बिछा दिया है। मतलब आप यहाँ पे क्या कर रहे हो, जो डाई है उसको भी आपने गर्म कर दिया है और जो आपका वर्किंग मेटल है वो तो ऑलरेडी गर्म था। तो यहाँ पे आपने दोनों के टेम्परेचर को एक पैरेलल स्टेज पे लाके खड़ा कर दिया है, जिससे कि जो टेम्परेचर लॉस है वो ना हो और जो प्रेसिंग और शेपिंग है यानी कि फॉर्मिंग है वो एक कांस्टेंट टेम्परेचर पर अचीव की जा सके, जो कि आमतौर पर नौ सौ पचास डिग्री सेंटीग्रेड के अराउंड होता है। तो उस टेम्परेचर पर आप शेप दे रहे होते हो अपने रॉ मटेरियल को डिस्क में, और जब आप ऐसे शेप देते हो तो जो फ्लो होता है आपके डाई के अंदर रॉ मटेरियल का वो स्मूथ होगा, जो उसकी बेसिक प्रॉपर्टी है स्ट्रेंथ की titanium alloy की वो गंवाएगा नहीं, प्लस जो कोरोजन है ऑक्सीडेशन है वो नहीं होगा। हम प्रोसेस की बात कर लेते हैं तो कुछ प्रोसेस इस तरह से जाता है जो कि मल्टीपल स्टेज में कंडक्ट किए जाते हैं। पहले हम अपने बिलेट को गर्म कर देंगे, यानी कि जो आपका रॉ मटेरियल है उसको गर्म कर दोगे नौ सौ पचास डिग्री तक। गर्म करने के बाद जैसे ही उसको आप फर्नेस से निकाल के ला रहे होगे तो अराउंड तीस डिग्री तक का जो टेम्परेचर है वो ये गवाएगा प्रेस तक आने में। फिर उसके बाद आपने डाई को गर्म कर दिया है इसी टेम्परेचर पे, यानी कि नौ सौ बीस के अराउंड। वहाँ पे जो फोर्जिंग है आइसोथर्मल फोर्जिंग वो आप कंडक्ट करोगे। आइसोथर्मल आपको सुनकर ही लग रहा होगा, दो वर्ड से मिलकर बना है, आइसो प्लस थर्मल। जहाँ पे जो टेम्परेचर का फ्लो है वो आइसोट्रॉपिक है। तो वो फोर्जिंग अचीव करने के बाद जो भी आपको डिस्क मिल जाएगा उसको आप छोड़ दोगे रूम टेम्परेचर पे आने के लिए अपने आप ही, मतलब वो नौ सौ बीस डिग्री सेल्सियस से लेके रूम टेम्परेचर पे अपने आप ही आएगा। फिर उस डिस्क को आप दोबारा गर्म करोगे फर्नेस में नौ सौ पचास तक, और जो फाइनल आइसोथर्मल प्रोसेस है वो आप कंडक्ट करोगे। तो कुछ इस तरह से ये पूरा प्रोसेस जाता है इस डिस्क को अचीव करने के लिए, जिसको यहाँ पे D R D O के लैब D M R L ने डेवलप किया है। अगर कुछ अपग्रेड की बात करते हो कि जो आपका बेसिक प्रेस है उसमें किस तरह के जो अपग्रेड है वो किए गए हैं, तो यहाँ पर इस तरह के फोर्जिंग को अचीव करने के लिए जो एक ऑटोमेटिक गाइडिंग सिस्टम है वो दिया गया है, डाई स्टैक को फिक्स कर दिया गया है, और एक जो हाई प्रिसीजन मेजरिंग डिवाइस है वो दी गई है। तो टेक्निकली ये डायग्राम आपको ये भी कह रहा है कि इस मेथड से अगर आप कोई चीज़ बनाते हो तो कहीं ना कहीं उस कंपोनेंट की जो टॉलरेंस होगी, मतलब फिट होने की क्षमता होगी, वो काफ़ी क्लोज होगी। यहाँ पे कुछ और मॉडिफिकेशन की बात करते हो मशीन में, तो नए जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है वो ऐड किए गए हैं। हीटिंग एंड कूलिंग के लिए जो सिस्टम है, इंडक्शन कॉइल है, उसका एडिशन हुआ है। जहाँ तक मुझे इन्फो है तो ये जो सिस्टम वो लिया गया है जर्मन कंपनी मार्क्स से, जबकि जो एक हाइड्रोलिक सिस्टम है उसका भी जो एडिशन है वो किया गया है। तो यहाँ पे चैलेंज ये भी है कि जब भी आप डिस्क को गर्म कर रहे होते हो और उसके टेम्परेचर को ऊपर ले जाते हो नौ सौ डिग्री से ऊपर, लोड एडजस्ट करने की क्षमता है बिलेट के ऊपर उसको शेप देने के लिए वो कहीं ना कहीं कम हो जाएगी, क्योंकि जहाँ पे आपका डाई है उसका भी टेम्परेचर आपने बढ़ा दिया है, तो उसको अगर आप ज़्यादा प्रेस करोगे तो उसके अंदर जो डिफॉर्मेशन है वो आ सकता है। इसको आप ऐसे समझ सकते हो कि मान लो आपको एक कुल्हाड़ी बनानी है हथौड़े से पीट के, लेकिन जो आपके हथौड़े का जो टेम्परेचर है वो भी इक्विवेलेंट हो जाए उस मटेरियल से जिससे आपको कुल्हाड़ी बनानी है, तो कहीं ना कहीं उसके शेप को चेंज करने में आपको टाइम लगेगा, क्योंकि जो एक पॉसिबिलिटी है आपके हथौड़े के डिफॉर्म होने की वो भी वहाँ पर रहेगी। तो यहाँ पे इस चीज़ को अचीव करने के लिए, यानी कि शेप चेंज को अचीव करने के लिए जो प्रिसीजन की रिक्वायरमेंट है, यानी कि कितना लोड डाला जाए, वो जरूरी हो जाता है।
तो ये एक चैलेंज है, इसको ओवरकम करने के लिए प्रेशर कितना एग्जैक्ट किया जाना चाहिए कि जो आपका रॉ मटेरियल है वो शेप ले ले, आपके डाई को भी नुकसान ना हो। तो उन सभी चीज़ों को एक्यूरेटली अचीव करने के लिए यहाँ पे जो मशीन्स हैं, मॉडिफिकेशंस हैं, वो किए गए हैं। तो एक इंटरेस्टिंग प्रोसेस है और काफ़ी एक्सपेंसिव प्रोसेस है जो कि आपको डिलीवर करने जा रहा है high performance aero engine disc को। ये आपको इवेंचुअली हेल्प करेगा हाई थ्रस्ट वाले इंजन्स में। अभी फिलहाल जो तकनीक है वो आपके जैगुआर्स के इंजन के लिए इस्तेमाल की जा रही है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद।